दाले जा रहे हैं बता दे आपको 54 उमिद्वारों के भाग्ये का फैसला होगा और अब ऐसे में बिहार में तीसरे चरण की वोटिंग जा रही है लगातार कड़ सुरक्षा के बीच पाथ सीटों पर मतदान जा रही है सबी मतदाता अपने मत का परयोग करते में नजर आ रहे हैं जन्जारपूर सुपॉल अररया में वोटिंग जा रही है मधिपूरा और खगड़िया में भी वोट डाले जा रहे है 54 उमिद्वारों के आज भाग्य का फैसला होगा इस वक्त की बड़ी और रहम जानकारी आप तक पहुचा दे जहां बिहार के आज 5 सीटों पर वोटिंग लगातार जा रही है ऐसे में कड़ी सुरक्षा की बीच इन 5 सीटों पर लगातार वोटिंग हो रही है जंजारपूर, सुपॉल, मदेपूरा और खगडिया में मतदान जारी है लोकसभा चुनाफ के तीसरे चलन का मतदान जो है वो शुरू हो गया इस वक हम मौझूद है खगडिया लोकसभा चेतर में देखिया किस तरीके से सुबह साथ बचते ही समय पर मतदान जो है वो शुरू हो चुका है आम तोर पर कहा जाता है कि पहले मतदान और फिर जल्पान देखिया किस तरीके से अलग-अलग कतारे जो है वो लग गई है तमाम वोटर जो है वो सुबह साथ बचे से तमाम जो पर पहुंच गए है और ये जिस तस्वीर हम दिखा रहे है जिस बूत की यहाँ पर भीड जो है क्योंकि सुबह का वक्त है और आम तोर पर जब सुबह होता है तो लोग जो है वो जल्दी-जल्दी पहले पहुंच जाते हैं मतदान के इंद्रों पर और अपना मतदान जो है वो देते रहे कई मतदाता जो है सुबस वह पहुंच चुके हैं जो महिला है वो भी पहुंच चुकी है कह सकते हैं कि दूसरे मतदाता जो हैं वो यहाँ पर हैं जो मतदान करने के लिए पहुंची है और यह लंबी कतार जो है वो बता रही है कि जो चुनाव है वो यहाँ पर नजर आ रहा है जबार काटे की वो देखने को मिलेगी क्योंकि एक तरफ जहां चराग पासवान की पार्टी है वहीं दूसी तरफ इधर विपक्षी पार्टी में लेफ्ट के जो नेता है वो उमीदवार है और ऐसे में संजे कुछवाहा और राजेश वर्मा की लडाई जो है वो खगडिया में देखने को मिल रही है सुबह साथ बजे से मतदान जो है वो शुरू हो गया है और एवियम में जो लोग हैं वो अपने वोटिंग करने आपर पहुँच चुके हैं सुबह साथ बजे से तीसे चलन का मतदान जो है वो शुरू हो गया है बिहार में पाँच जगहों पर मतदान जो है वो आज होगा पाँच लोग सबाचेतरों में और देखे जो वोटर्स हैं वो यहां से निकल रही है मतदान जो है वो करकर निकल ये रिखे लाइन से ये कतार देख सकते हैं अलग अलग कतार जो है वो लगी हुई है चाहिए वो महिलाओं को लेकर हो चाहिए पुर्शो को लेकर हो तमाम जगहों पर अलग अलग जो ये देख सकते हैं कतार जो है वो लगी हुई है एक तरफ महि जो कि कतार है जब पर मतदान हो रहा है कि जो बुनियादी मुद्द है इस इसंग इसे बाहुत है परेशानी है उसको लेकर दूर करने करने के वह यहां पर पहुंचआ हुए इस सुबह सहीं मद्दान के ने सुबह सुबह सुब इस ARM लगता है कि आज भी परिशानी खगडिया में मुलबूत चीजों को लेकर सरकों को लेकर या बिजली को लेकर किसी पर परिशानी नजर आता है लोग पलाइन कर जाते हैं बाहर काम करने के लिए नहीं पे होता है करेंगे यह लंबी लाइने जो हैं वो लोगों की यहां लग चुकी है मतदाता जो है वो सुबह से यहां पर पहुंचे हुए एक लंबी कतार जो है वो आप देख सकते हैं यहां पर मतदाताओं की सुबह साथ बजे की तस्वीर है क्योंकि मौसम भी जो है वो लोगों का साथ प्रेशिश्ट मतदान चुरू हो चुका है आन तोब पर पिछले बार की बात करें तो करीब 63% मतदान 2020 में हुआ था और करीब 18 लाग से जाधा वोटर जो है वह यहां पर है और करीब 7 लाक वोटर जो है वह महिलाए और बाकी पुरṣ जो हैं वह यहां पर मतदाता है लेकिन अगर समस्या की बात की जाए तो सडकों का एक सबसे बड़ा परिशानी जो है वो नज़र आ रहा है लोग आज भी पलाइन करते हैं रोजगार को लिकर और कहीं ने कहीं सी रोजगार को लिकर सरकार जो है वो सामने खड़ी हो रही है दोनों पक्ष जो है वो रोजगार की गैरंटी जरूर देते हैं लेकिन अगर सुबह से ऐसी तस्वीरे नज़र आए तो ये जरूर माना जाता है कि एक अच्छी तस्वीरे हैं लोकतंद्र के हिसाब से क्योंकि मतदाता जो है वही सबसे आगे होते हैं अगर मतदान करेंगे तो ही लोग आगे बढ़ेंगे चुनाव जो है वो काफी अच्छे तरीके से होगा लेकिन अगर दो चरनों की तस्वीरों को देखा जाए तो आमतोर पर जो मतदान प्रतिशत रहा है वो कम रहा है लेकिन खगडिया पिछले बार भी आगे रहा है और अजबार भी देखना है कि कितना मतदान जो है वो यहां से होता है वीडियो जनले सतेन कुमार के साथ उतकरश न्यूज नेशन खगडिया